स्वर्गीय Mohan Delkar जी के परिजनों से मुलाकात हुई। Delhi के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल जी की ओर से और अपनी पार्टी की ओर से उनके दुखद निधन पर, इस दुर्भाग्यपूर्ण मृत्यु पर अपनी श्रद्धा सुमन हम लोगों ने अर्पित की, श्रद्धांजलि अर्पित की। ईश्वर से प्रार्थना की कि उनके पुण्य आत्मा को अपने चरणों में स्थान दे। लेकिन जो कुछ भी जानकारी मिली वो दिल दहला देने वाली है। दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र में सात बार के चुने हुए लोकसभा सदस्य को आत्महत्या करने के लिए मजबूर होना पड़े, यह हिंदुस्तान की आज़ादी के बाद पहली घटना है। इतना दुखद हादसा किसी एमपी के साथ आज़ादी के बाद नहीं हुआ। एक चुने हुए जनप्रतिनिधि के ऊपर एक गुंडे मानसिकता के एडमिनिस्ट्रेटर को बैठाल देना, उसके द्वारा यहां पर जमकर भ्रष्टाचार करना और पैसे की लूट करके अपनी पार्टी को पहुंचाना, मैं समझता हूं ये खुलेआम तानाशाही है जो यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर प्रफुल्ल पटेल के द्वारा की गई। और उस एडमिनिस्ट्रेटर ने इतना प्रताड़ित किया इनको कि उन्हें अपने आत्महत्या के बाद न्याय की उम्मीद भी इस क्षेत्र से नहीं थी। मुंबई में जाके उन्होंने आत्महत्या की कि कम से कम मेरी मृत्यु के कारण की जांच तो निष्पक्ष तरीके से हो सके। उनको ये उम्मीद नहीं थी कि जहां से वो सात साल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे, सात बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे, जहां से उनके पिताजी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रहे, जहां से उनके परिवार ने हिंदुस्तान में इस क्षेत्र को शामिल कराने के लिए, दादरा नगर हवेली को शामिल कराने के लिए खुद से जाकर अनुरोध किया, उस परिवार को आज न्याय के लिए आत्महत्या करना पड़े और आत्महत्या भी ऐसी जगह पे करना पड़े कि उसे जांच में भी न्याय की उम्मीद ना हो। इससे ज़्यादा तानाशाही का कोई दूसरा उदाहरण नहीं हो सकता। मुझे जो जानकारी मिली, इस प्रफुल्ल पटेल के राज में दो अधिकारी पहले भी आत्महत्या कर चुके हैं, एक जिग्नेश और एक और एग्जीक्यूटिव ऑफिसर थे एस एस बोया करके। दो अधिकारी आत्महत्या कर चुके हैं।
ऐसा तानाशाह आदमी यहाँ पे बैठा कैसे है? इसको तुरंत अरेस्ट करना चाहिए और तुरंत इसको हटाना चाहिए यहाँ पे। अगर इस क्षेत्र में शांति चाहती है सरकार, अगर इस क्षेत्र में अमन चैन चाहती है सरकार, अगर दादरा नगर हवेली को भ्रष्टाचार से मुक्त चाहती है, तो एक मिनट के अंदर यहाँ के एडमिनिस्ट्रेटर प्रफुल्ल पटेल को हटाया जाना चाहिए और इसकी गिरफ्तारी होनी चाहिए कि इसने किस तरीके से प्रताड़ित किया Mohan Delkar जी को, उनकी आत्महत्या करनी पड़ी। पार्लियामेंट का सत्र आठ तारीख से शुरू होने वाला है। अभी उनके पुत्र अभिनव जी से बात हुई, सभी सांसदों को उनके द्वारा पत्र लिखा जाएगा ऐसा उन्होंने बताया। और ये एक सांसद के दुखद मृत्यु का मामला है, आत्महत्या का मामला है। पार्लियामेंट आठ तारीख से चल रही है। आम आदमी पार्टी की ओर से पूरी मजबूती से इनकी आवाज़ को, इनके परिवार की पीड़ा को मैं पार्लियामेंट के अंदर उठाऊंगा और जो लोग भी इसमें दोषी हैं, जिनके नाम उनके सुसाइड नोट में हैं, उनकी तत्काल गिरफ्तारी होनी चाहिए। और अगर ये शख्स यहाँ पर बैठा रहा प्रफुल्ल पटेल, तो निष्पक्ष जांच नहीं हो सकती। इसको तो तुरंत गिरफ्तार करके यहाँ से हटा के इसको गिरफ्तार करना चाहिए। और इसके इसने जितने भ्रष्टाचार पिछले चार साढ़े चार साल के अंदर किए हैं, इसकी सारी जांच होनी चाहिए। ऐसा बेईमान आदमी यहाँ पे बैठा हुआ है, किसी के घर तोड़वा देता है, किसी के स्कूल तोड़वा देता है, किसी के कॉलेज तोड़वा देता है। यहाँ हिटलर शाही मचा रखा है इसने। तो इसको तो तुरंत अरेस्ट के अलावा, इसको हटाने के अलावा इसकी तुरंत अरेस्ट होनी चाहिए। इसके साथ साथ हमारी पूरी पार्टी, गुजरात इकाई और यहाँ की इकाई, हम लोग आने वाले दिनों में ज़रूरत पड़ी तो इसके लिए एक बड़ा आंदोलन भी करेंगे। हमारे साथ गुजरात के प्रदेश अध्यक्ष गोपाल इटालिया जी भी हैं, हमारे महामंत्री मनोज जी भी हैं, और हम सब लोग इस मामले में भाजपा को बेनकाब करेंगे, उनको छोड़ेंगे नहीं। एक आदमी अगर अपनी लोकप्रियता के कारण निर्दयी निर्दलीय जीत जाए तो उसके निर्दलीय जीतने का, इंडिपेंडेंट जीतने का इतना इतना इतनी बड़ी सज़ा आप उसको दोगे, उसको काम ही नहीं करने दोगे? फिर एक चुने हुए व्यक्ति का क्या मतलब है? फिर लोकतांत्रिक मूल्यों का क्या मतलब है? दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के अंदर एक चुना हुआ जनप्रतिनिधि, एक सांसद कोई मतलब नहीं रखता, उसके ऊपर एक गैर चुना हुआ व्यक्ति, एक पॉलिटिकल व्यक्ति, एक पार्टी से जुड़ा हुआ व्यक्ति, उसका सबसे ज़्यादा महत्व है। तो इस क्षेत्र की जनता का भी अपमान है, और इस क्षेत्र की ही नहीं, हिंदुस्तान की जनता का अपमान है कि जिसने अपने वोट की ताकत से डेमोक्रेसी में एक व्यक्ति को सांसद बनाया, इंडिपेंडेंट पार्टियों के ऊपर उसको चुना और उसके बावजूद उसको इतना प्रताड़ित किया गया कि उसे आत्महत्या करनी पड़ी। मैं फिर से एक बार Mohan Delkar जी को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं और इस लड़ाई में उनके परिवार के साथ अरविंद केजरीवाल जी और हमारी पूरी पार्टी खड़ी है। सर जी।